नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे कि आपको पता ही है कि आने वाली चौदह जनवरी से चौदह जनवरी से कुम्भ मेला शुरू होने वाला है, जो कि प्रयागराज में होगा। प्रयागराज का पुराना नाम इलाहाबाद है, जो आज हम प्रयागराज के नाम से जानते हैं। और इस बार का जो कुंभ है उसे अर्ध कुंभ कहा जाता है। अब इसे अर्ध कुंभ क्यों कहा जाता है? अर्ध कुंभ इसलिए कहा जाता है कि जिन चार जगह कुंभ का मेला लगता है उनमें से तीन जगह यानी हरिद्वार, उज्जैन और नासिक, इनमें जो कुंभ आता है वो हर बारह साल के बाद आता है, यानी बारह साल के बाद एक बार वहाँ पर कुंभ का मेला या कुंभ लगता है। लेकिन प्रयागराज वो ऐसी जगह है जहाँ पर हर छः साल में एक कुंभ लगता है। तो जो पहला छः साल होता है उसमें जो कुंभ आता है उसको हम अर्ध कुंभ बोलते हैं, जो कि इस बार है। ठीक है, तो इस बार का जो कुंभ लग रहा है उसको बोलते हैं हम अर्ध। वैसे तो आपको पता ही है कि कुंभ में स्नान करने का सौभाग्य हर किसी को प्राप्त नहीं होता है। तो आखिर क्यों है कुंभ में स्नान करने का इतना महत्व है, या यूं कहें कि कुंभ में स्नान करने का क्या महत्व है। कुंभ में स्नान करने से शारीरिक, मानसिक और आत्मिक शुद्धि होती है, पापों का नाश होता है और अनंत पुण्य फल प्राप्त होते हैं। तो शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि कुंभ पर्व पर स्नान करने से वो सभी फल प्राप्त होते हैं जो एक हजार कार्तिक स्नान प्लस सौ माघ स्नान प्लस अनगिनत वैशाख स्नान प्लस अनगिनत नर्मदा स्नान प्लस सहस्त्र अश्वमेध यज्ञ प्लस सौ वाजपेयी यज्ञ प्लस एक लाख पृथ्वी की परिक्रमा करने से, ये सब जितने अभी मैंने बताए हैं, इनके करने से जो पुण्य आपको मिलता है, जो फल आपको मिलता है, उतना फल कुंभ में एक बार स्नान करने से मिलता है। तो सोचिए कि कुंभ में स्नान करना कितना महत्वपूर्ण है, कितना फलदायी है। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि वो अपनी लाइफ में कम से कम एक बार कुंभ में स्नान जरूर करें। तो आप सभी के पास एक मौका है अपने पुण्य को बढ़ाने का और पुण्य फल प्राप्त करने का। तो प्रयागराज में चौदह जनवरी से कुंभ का मेला आयोज-, आयोजित हो रहा है। आप जाइए और स्नान करिए और अपने जीवन को सफल बनाइए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।